Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं एरिक एरिक्सन का मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत, जिसे कहते हैं Lifespan Development theory, और इसी को इंग्लिश में कहेंगे Psychosocial Development theory. आ, हम लोग आगे चल के वाइगोत्स्की की theory पढ़ेंगे, जिसमें उनकी theory जो है वह है सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत। तो कंफ्यूज नहीं होना है, एरिक एरिक्सन ने दी है मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत, Psychosocial Development theory. Erikson German American मनोवैज्ञानिक थे। एरिक्सन ने व्यक्ति के जीवन में उसके सकारात्मक और नकारात्मक प्रभावों का व्यक्तित्व पर या विकास पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो यह उन्होंने आठ स्टेजेस से बताया। ठीक है, तो इस theory में जो एरिक्सन है वो ये कहते हैं कि जो विकास है उस पर प्रभाव व्यक्ति के जीवन में सकारात्मक पड़ता है और नकारात्मक, दोनों पहलुओं का प्रभाव उसके व्यक्तित्व पर पड़ता है। तो उन्होंने आठ स्टेजेस बताई हैं, आठ चरण बताए हैं, और वो क्या थे, एक एक करके हम इनको पढ़ेंगे और ट्रिक के अकॉर्डिंग हम इसको याद भी रखेंगे। उन्होंने बताया जो भी आठ स्टेजेस हैं उसमें हर स्टेजेस में एक हेल्दी स्टेज होती है, यानी सकारात्मक पहलू होता है, और दूसरा अगर वो हेल्दी स्टेज पूरी नहीं हो पाती है तो उसमें नकारात्मकता आती है, यानी कि कोई भी इंसान हो उसमें एक तो स-, अ, उसके पॉजिटिव जो भी इफेक्ट हैं वो पड़ते हैं, और दूसरा अगर वो उनको नहीं कर पाता है तो वह नेगेटिव की तरफ चला जाता है। चलिए ये हम स्टेजेस से देखेंगे तो हमें अच्छे से समझ में आएगा। तो ये ट्रिक जो है वो है इसकी T A triple I G I. ठीक है, अब टी से है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में याद रखना है। टी से है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, विश्वास बनाम अविश्वास। ए से है ऑटोनॉमी वर्सेस शेम, स्वायत्तता बनाम शर्म की अवस्था। नेक्स्ट है आई, आई को तीन बार है। फर्स्ट वाली आई है इनिशिएटिव वर्सेस गिल्टी, पहल बनाम अपराध। उसके बाद है इंडस्ट्री वर्सेस इन्फीरियरिटी, व्यवसाय बनाम हीन भावना। नेक्स्ट है आई से ही आइडेंटिटी वर्सेस रोल कंफ्यूजन, पहचान बनाम भूमिका भ्रांति। उसके बाद है इंटीमेसी वर्सेस आइसोलेशन, घनिष्ठता बनाम अकेलापन।
नेक्स्ट है जनरेटिविटी वर्सेस स्टैग्नेशन, उत्पादनशीलता बनाम अवरोध। और लास्ट है ई से ईगो सेटिस्फाइड वर्सेस डिसअपेयर, आत्मसंतुष्टि बनाम निराशा। तो इनके जो नाम है वो आपको बिल्कुल याद होने चाहिए, कौन-कौन सी स्टेज जो है वो कब कौन सी एज में हो रही है वो भी याद रखना है। तो ट्रिक के अकॉर्डिंग याद रखेंगे तो ये हमें एग्जाम में आसानी होगी। क्या आपको याद रखना है? TII G I, T A triple I G I, T A triple I G I, ऐसे आप याद रखेंगे। चलिए अब देखते हैं इसमें क्या है। फर्स्ट है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, यानी विश्वास बनाम विश्वास। यह जन्म से डेढ़ वर्ष तक की अवस्था होती है। यदि छोटा शिशु जो होता है वह अपनी माँ पर विश्वास कर लेता है, उसे ट्रस्ट हो जाता है, तो वह फीडिंग करता है। लेकिन अगर वो उस पर विश्वास नहीं कर पाता है, उसे वहाँ परेशानी होती है, तो वह होपलेस यानी उस पर विश्वास नहीं कर पाता। यानी यहाँ पर जो एरिक्सन बता रहे हैं कि एक होती है संकट की अवस्था और एक होती है हेल्दी स्टेज। अगर उसे बच्चे को हेल्दी स्टेज नहीं मिल पाती है तो वह संकट की अवस्था में चला जाता है। ठीक है, इसीलिए उन्होंने दोनों पक्षों को लेकर ही स्टेजेस बताई हैं विकास की। नेक्स्ट है ऑटोनॉमी वर्सेस शेम। यह डेढ़ से तीन वर्ष तक की अवस्था होती है। इसमें जो बच्चा होता है उसकी टॉयलेट ट्रेनिंग चल रही होती है, लेकिन यदि उसमें वह सक्षम आ जा हो जाता है तो उसमें विल पावर आ जाती है, यानी कि वो जो भी सुकून है वो महसूस करता है। लेकिन यदि उसकी यह प्रॉपर नहीं हो पाती है तो उसमें शेम की अवस्था आ जाती है, यानी कि शर्म उसको आती है, तो वह क्या फील करता है? शेम। ठीक है, यहाँ पर भी दोनों चीजें हैं, सकारात्मक और नकारात्मक। टॉयलेट ट्रेनिंग जो है वो कर पाता है तो ठीक, और नहीं कर पाता है तो शेम या फील। नेक्स्ट है पहल बनाम अपराध। यह तीन से छह वर्ष तक की अवस्था होती है। इसमें बच्चा जो है वो अब स्कूल में जाता है, प्ले एज की होती है यह अवस्था, ग्रुप बनाता है, बहुत सारी चीजों का एक्सप्लोर कर, खोज करता है वो। तो अगर वह इसमें सक्षम हो जाता है तो ठीक, यदि वह ग्रुप बनाने में, खेलने में सक्षम नहीं हो पाता है तो उसके अंदर भय या डर जो है वो पनपता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी दोनों ही स्टेजेस बताई हैं एरिक्सन ने। वो कौन सी स्टेज है ये? पहल बनाम अपराध। ट्रिक से आप याद रखेंगे, आई से स्टार्ट था, इनिशिएटिव वर्सेस गिल्टी। नेक्स्ट है फोर्थ, इंडस्ट्री वर्सेस इंफ्योरिटी। इसमें यह एज देखिए छह से बारह वर्ष तक की होती है, स्कूल एज होती है। इसमें बच्चा जो है वह ग्रुप बनाता है, स्पोर्ट्स वगैरह में जाता है। देखिए जो इससे पहले की अवस्था थी उसमें वह केवल प्ले करता है, तो प्ले के अकॉर्डिंग वह केवल ग्रुप बनाता है, और यहाँ वह स्कूल जाने लगता है तो उस तरीके से वह ग्रुप बनाता है, स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करता है। यदि वह उन सभी बच्चों में मिलकर खेलना स्टार्ट कर देता है तो ठीक, यानी कि यह उसका पॉजिटिव इफ़ेक्ट है। और अगर वो नहीं कर पाता है तो हीन भावना उसके अंदर आ जाती है और यह कब आती है? छह से बारह वर्ष तक की अवस्था में। नेक्स्ट है आइडेंटिटी वर्सेस रोल कंफ्यूजन। अब यह अवस्था जो है वो किशोरावस्था तक की होती है या 12 से 18 वर्ष तक की होती है। इसमें बच्चा जो है वो सोशल रिलेशन बनाता है, अपने जो दोस्त वगैरह है वो इनसे घनिष्ठता है वह बनाता है। अगर वह अपने व्यक्तित्व को खोज लेता है तो उसकी एक पहचान बन जाती है। जैसा कि हम देखते हैं कि जो इलेवेंथ या ट्वेल्थ का बच्चा होता है वो इसी में लगा रहता है कि उसकी क्या पहचान है, वो अपनी आइडेंटिटी खोजता है। अगर वह खोज पाता है, अगर वह उसमें सक्षम हो पाता है तो ठीक होता है, लेकिन अगर वह नहीं कर पाता है तो नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है, यानी उसका रोल कंफ्यूजन हो जाता है। वह बिल्कुल समझ नहीं पाता है कि वह क्या है, ठीक है, वह अपनी पहचान खो देता है। तो यह विकास की अवस्था है 12 से 18 वर्ष तक की, जो एरिक एरिक्सन ने बताई है। उसके बाद यहाँ तक की जो अवस्थाएँ हैं वो तो आपको बिल्कुल रटी होनी चाहिए, क्योंकि हम बाल विकास पढ़ रहे हैं तो हमें 18 वर्ष तक का तो बिल्कुल याद होना ही चाहिए, यहाँ से एग्जाम आते हैं। उसके बाद की जो अवस्थाएँ हैं उनके नाम और एज ये आपको याद करनी है, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न जो है वो आ सकते हैं। उसके बाद है घनिष्ठता बनाम अकेलापन। अब यह 20 से 40 वर्ष तक की अवस्था होती है। इसमें जो बालक अब बड़ा हो जाता है, उसका जो शादी विवाह वगैरह ये हो जाते हैं और उसके अंदर लव रिलेशनशिप ये भी हो जाता है, तो उसके अंदर घनिष्ठता आ जाती है। और अगर वह इसमें भी सक्षम नहीं हो पाता है तो वो अकेलापन महसूस करता है। नेक्स्ट है जनरेटिविटी वर्सेस स्टैग्नेशन, यानी उत्पादनशीलता बनाम अवरोध। अब उसकी जो फैमिली है वो हो जाती है 40 से पैंसठ वर्ष की उम्र में, तो वह काम को इम्पोर्टेंस देता है, अपनी फैमिली को इम्पोर्टेंस देता है, उनकी केयर वगैरह करता है। और अगर वह इन कामों में नहीं रह पाता है तो उसमें अवरोध की अवस्था आ जाती है। नेक्स्ट है ईगो सेटिस्फाइड वर्सेस डिसपेयर। यह पैंसठ से ऊपर की उम्र जो होती है, यानी पैंसठ से अबव, यहाँ पर वह अपनी लाइफ के जो अंतिम पड़ाव है वहाँ पर आता है। यहाँ उसको आत्मसंतुष्टि मिल जाती है अगर वह अपने टाइम पर सारी चीज़ें कर पाया है, यानी कि जब उसको पहचान बनानी थी तब वो पहचान बना पाया, सोशल रिलेशनशिप बना पाया, जब उसने मैरिज करनी थी मैरिज कर पाया, वहाँ भी सक्षम हो गया, वर्क वगैरह करके अपनी फैमिली को संतुष्ट कर पाया, तो यहाँ उसको आत्मसंतुष्टि हो जाती है। लेकिन अगर वह इन कामों में नहीं रह पाता है तो उसके अंदर निराशा उत्पन्न हो जाती है कि अब उसके अंदर यह परेशानी आ जाती है कि वह अब कुछ भी नहीं रहा, उसने जिंदगी में कुछ नहीं किया। इस तरीके की जो भावना है वह उसकी एट्थ स्टेज में आती है। तो ये जो स्टेजेस हैं आपको इनके एक तो नाम याद रखने हैं, कौन सी स्टेजेस है, ट्रिक के अकॉर्डिंग याद रखने हैं, ऐसे याद रखिएगा T A triple I G I, trust versus mistrust, autonomy versus shame, इनिशिएटिव वर्सेस गिल्टी, और हमने तीन बार आई देखा, industry versus inferiority, identity versus role confusion, intimacy versus isolation, और नेक्स्ट जी से देखा जेनरेटिविटी वर्सेस स्टैग्नेशन और ईगो सेटिस्फाई वर्सेस डिसअपियर। इस तरीके से आप इनको याद रखिएगा। तो आपको और ये याद रखना है कि एरिक एरिक्सन का जो सिद्धांत है उसका नाम है मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत, Psychosocial Development theory, और इनकी एट स्टेजेस इन्होंने बताई है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये theory है, आपको याद रखनी है। मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.